Hi guys, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही बढ़िया Palak Wali Roti और बेसन और आटे के साथ बनती है गाइस। ये थोड़ा सा जवारी आटा डाल के बहुत बहुत यमी रोटी बनेगी गाइस। परांठा हमें जिसे बोलते हैं बहुत हेल्दी। हमने हरी मिर्चें ली हैं 4-5। ये 1 कप गेहूं का आटा है, व्हीट फ्लावर, 1 कप बेसन है, ठीक है। एंड 1 कप मैं डालूंगी इसमें जवारी का आटा। ये ऑप्शनल है पर आप डाल सकते हो। बहुत हेल्दी रोटी है गाइस। हरी मिर्चें चॉप की भी डाली हैं थोड़ी सी, थोड़ा सा देसी घी 2 से 3 चम्मच, ठीक है। इसके अंदर अब मैं डालूंगी खूब सारी पालक, कम से कम एक मतलब 100-200 ग्राम होनी चाहिए तो ही। नमक डालेंगे 2 से 2.5 चम्मच टीस्पून। एंड इसके अंदर मैं डालूंगी थोड़ी सी अजवाइन 1 टीस्पून। और अब मैं डालूंगी इसके अंदर थोड़ा सा जीरा 1 टीस्पून, 1 टीस्पून कोरिएंडर पाउडर, ठीक है। और इसके अंदर डलेगा थोड़े से तिल, जो वाइट तिल होते हैं ना, बहुत अच्छे होते हैं, वो डालिए। और अब बस अब इसको थोड़ा थोड़ा हम मिक्स करेंगे ल्यूक वार्म वाटर से। इसको आपको नीट करना है डव को, तो डो बनाना है बहुत अच्छा अच्छा आटा नरम हो थोड़ा सा, ज़्यादा सख्त ना ज़्यादा नरम, तो मीडियम आपको गूंदना है बहुत अच्छा। थोड़ी सी हल्दी हाफ टी स्पून बाद में डालेंगे, थोड़ा सा अच्छा कलर आता है परांठे का। तो देखिए हमारा डो रेडी हो गया है। थोड़ा सा घी लगा के आपको इसको रख लेना है ऐसे, ठीक है। बहुत अच्छा लगेगा गाइस, आप बना के देखिए। इतना बढ़िया बढ़िया recipe है ना ये, इतनी healthy recipe. पालक तो वैसे ही बहुत ज़्यादा आयरन वगैरह बहुत होता है उसके अंदर, तो बना के देखिए मेरे स्टाइल से, लेकिन मेरे तरीके से, ठीक है। चलिए ये देखिए मैंने घर का वाइट बटर निकाला है, फ्रेश होममेड बटर। अभी मैं बेलूँगी इसको एक एक करके रोटी को। इसमें हल्का सा घी अप्लाई करेंगे, हल्का सा, और ऑलरेडी घी डला हुआ है आटे में। अब इसको रोल करेंगे, आप कोई भी शेप दे सकते हो, राउंड, स्क्वायर या ट्रायंगल, तो अच्छा लगता है। इसी तरीके से हम जो है बेल के ये जो है रोटी रेडी करेंगे गाइस। ये recipe बहुत बहुत अच्छी लगेगी आपको, ट्राई कीजिए। आप ना ये recipe दूध के साथ गूंद के भी रात को रख सकते हो आटा, ताकि सुबह जिसको ऑफिस जाना है, स्कूल जाना है बच्चों को ये वो, तो आप जो है सुबह फटाफट बना के खिला सकते हैं। तो अब ये देखिए हमारी जो रोटी है मैंने तवे पे डाल ली है, तो ये बहुत ही बढ़िया लगेगी, इतनी अच्छी रोटी बनके हमारी लाल लाल रोटी बिल्कुल रेडी हो गई है। Thanks for watching my channel guys, please to subscribe, comment, like, share और बना बना के ज़रूर ट्राई कीजिए। क्या बात है, आप लोग कमेंट नहीं कर रहे, कमेंट कीजिए गाइस, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thanks for watching my channel, take care, खुश रहिए, बाय।